नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Harmara bio fertilizer YouTube channel में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सिजेंटा कंपनी के एम्प्लीगो व वॉल्यूम फ्लेक्सी दवाओं के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, जिन फसलों में लटों, इल्लियों व रसचूसक कीटों दोनों को मारना हो, उन फसलों के लिए यह काफ़ी अच्छी साबित होती हैं। दोस्तों, ये दोनों दवाएं क्लोरेट्रानिलिप्रोल रसायन पर आधारित हैं, जो लट को मारने के लिए काफ़ी हाई क्वालिटी की दवा मानी जाती है। यह दोनों फल के अंदर व फसल पर दोनों प्रकार की लटों व रस चूसक कीटों को नष्ट करती हैं। दोस्तों, सिजेंटा एम्प्लीगो व वॉल्यूम फ्लेक्सी दोनों ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टेमिक दवाइयां हैं, जो पूरे पौधों में फैलकर उसकी लटों व रस चूसक कीटों से रक्षा करती हैं। तो चलिए दोस्तों, अब इन दोनों दवाओं को गहराई से एक एक करके पूरा देखते हैं। दोस्तों, सिजेंटा एम्प्लीगो की बात करें तो इसमें क्लोरांट्रानिलिप्रोल के साथ में लेमडा साइलोथ्रिन पाया जाता है, जो सभी प्रकार की लटों के साथ ही साथ सफ़ेद मक्खी व लीफ होपर यानी सफ़ेद और हरे मच्छरों को कंट्रोल करता है। वहीं दोस्तों, अगर बात करें इसकी स्प्रे की डोज की, तो इसकी स्प्रे की डोज 10 एम एल प्रति टंकी यानी प्रति पंप और 250 एम एल प्रति एकड़ है। वहीं दोस्तों, अगर बात करें सिजेंटा कंपनी की वॉल्यूम फ्लेक्सी के बारे में, तो इसमें क्लोरांट्रानिलिप्रोल के साथ में थायोमेथोक्साम डब्ल्यू जी फार्मूलेशन में पाया जाता है, जो सभी प्रकार की लटों के साथ साथ में लीफ माइनर व एफिड जैसिड को भी कंट्रोल करती है। दोस्तों, इसका प्रयोग स्प्रे के साथ साथ ज़मीन में ड्रिंचिंग यानी पौधे की जड़ों में भी कर सकते हैं। वॉल्यूम फ्लेक्सी को ज़मीन में ड्रिंचिंग करने से यह ज़मीन में और पौधों की जड़ों से पूरे पौधे में फैल जाती है, जिससे ज़मीन के व पूरे पौधे के कीटों व लटों को यह आसानी से कंट्रोल कर देती है। वहीं दोस्तों, अगर बात करें वॉल्यूम फ्लेक्सी की स्प्रे की डोज की, तो इसकी स्प्रे की डोज है 10 से 12 एम एल प्रति टंकी या 250 एम एल प्रति एकड़। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो को लाइक करें व Harmara bio fertilizer YouTube channel को सब्सक्राइब करें, ताकि आगे आने वाली खेतीबाड़ी व किसानों से जुड़ी जानकारी आपके मोबाइल में सबसे पहले पहुंच सके।